बच्चों, ये आपकी हिंदी व्याकरण की पुस्तक है। हिंदी व्याकरण, सहज हिंदी व्याकरण। तो इसमें आज हम का आ, आपका जो पेज नंबर 88 है उसका अनुच्छेद करेंगे और साथ में पत्र लेखन का कार्य भी करेंगे, ठीक है? तो अनुच्छेद जो है वो आपका है चिड़ियाघर की सैर, यानी चिड़ियाघर जो घूमने जाते हैं उसके बारे में यहाँ पे अनुच्छेद है। आपने ध्यान से इसको मेरे साथ पढ़ना है और कॉपी में नोट डाउन करना है। हमने रविवार को चिड़ियाघर की सैर का कार्यक्रम बनाया। हम सब सवेरे जल्दी उठ गए। माँ ने खाने पीने का सामान बांधा और हम चिड़ियाघर के लिए चल दिए। टिकट घर से टिकट लेकर हमने चिड़ियाघर में प्रवेश किया। दिल्ली का चिड़ियाघर बहुत बड़ा है। यहाँ हमने हिरन, बाघ, हाथी, गैंडा, बारहसिंगा, चीतल, सांभर आदि जानवर देखे। भालू, बंदर और चिंपांजी देखने में हमें बहुत मज़ा आया। वे तरह तरह के करतब कर रहे थे। दोपहर को भोजन करके हम पक्षी घर की तरफ़ गए। यहाँ भांति भांति के रंग बिरंगे तोते, चिड़िया, सफ़ेद मोर आदि हैं। इनकी मधुर ध्वनियाँ सुनकर हमारा मन खुश हो गया। अब शाम हो चुकी है, हम घर लौट आए। चिड़ियाघर की सैर सचमुच एक यादगार बन गई। तो बच्चों, यहाँ चिड़ियाघर की सैर है, इसको रटने की ज़रूरत नहीं है। आपने इसको जैसे लिखा है, इसको लिख लेंगे अपनी नोटबुक में और इसको थ्री फोर टाइम यानी तीन चार बार आपको इसको पढ़ना है और अपने शब्दों में एक अभ्यास कॉपी में लिखना है, प्रैक्टिस कॉपी में, और फिर उसको अपने घर में किसी भी मेंबर से चेक करवाना है कि आपने जो भी किया है, ठीक है? उससे क्या होगा, आपका अभ्यास हो जाएगा। तो इसमें क्या है, हमने रविवार को चिड़ियाघर सैर का कार्यक्रम बनाया या हम रविवार को चिड़ियाघर की सैर करने के लिए गए। हम सब सवेरे जल्दी उठ गए या हम सब लिखा है तो उस दिन हम सवेरे जल्दी उठे, माँ ने खाना पीना आ, खाने पीने का सामान बांधा और हम चिड़ियाघर के लिए निकल पड़े। टिकट घर से हमने टिकट ली, चिड़िया फिर उसके बाद में हमने चिड़ियाघर में प्रवेश किया। दिल्ली का चिड़ियाघर बहुत बड़ा है, हमने वहाँ पे जितने भी जानवरों के नाम है उनको लिखो, फिर भालू, बंदर और चिंपैंजी जो भी आपको देखने में अच्छे लगते हैं आप अपनी कल्पना से भी लिख सकते हो कि कल्पना यानी इमेजिन करके भी लिख सकते हो कि हमें देखने में बहुत अच्छा लगा। हमने फिर वहाँ पे दोपहर का भोजन किया। दोपहर के भोजन करने के बाद में पक्षी घर गए, या उसके आगे पीछे भी लिख सकते हो कि हम पक्षी घर में गए, वहाँ पे बहुत रंग बिरंगे हमने पक्षी देखे, तोते देखे, चिड़िया, तोता, चिड़िया, मोर आदि देखा और उनकी आवाज़ें जो है, ध्वनियाँ थी, वो बहुत ही अच्छी लगी। और फिर जब शाम हो चुकी थी आ, शाम हो चुकी थी या शाम के समय हम अपने घर वापस लौट आए। चिड़िया घर की सैर यादगार बन गई। तो आप इसकी जगह पे यहाँ पे लिख सकते हो कि चिड़िया घर की सैर हमें बहुत अच्छी लगी। तो ये अपने शब्द हो जाएँगे। जो बच्चे अपने शब्द को नहीं करना चाहते तो इसको उतार लेंगे। उतारने के बाद में अपने शब्द में अलग कॉपी में लिख के अभ्यास करेंगे, ठीक है। अब आता है आपका पत्र लेखन। अब यहाँ पे पत्र लेखन मैंने जैसे कि आपको बताया भी था कि पत्र जो होता है वो दो प्रकार के होते हैं। एक तो यहाँ पे देखिए, हम समय समय पर अपने मित्रों, रिश्तेदारों और प्रियजनों को सरकारी कार्यालयों में अपनी बात पहुँचाने के लिए पत्र लिखते हैं। आधुनिक काल में हम अनेक संचार के साधन का साधन भी इसी उद्देश्य के लिए प्रदान किए हैं, परंतु पत्र का अपना अलग ही महत्व है। यानी पत्र में क्या होता है, हमारी भावनाएँ होती हैं, हम अपनी भावनाओं को उसमें व्यक्त करते हैं। और यहाँ पे पत्र लिखते वक्त कुछ विशेष ध्यान रखने के लिए बातें बताई हैं। तो पत्र हमेशा बाईं ओर से शुरू करें और बाईं ओर ही समाप्त करें, यानी बाईं ओर ये हो जाएगा, लेफ्ट हैंड साइड से आपने शुरू करना है और लेफ्ट हैंड साइड पे ही उसको आ, उसको समाप्त करना है, यानी उसका एंड होगा। पत्र की भाषा विनम्र और प्रभावी होना चाहिए, यानी विनम्र होना चाहिए, उसमें ऐसे शब्दों का प्रयोग नहीं होना चाहिए जो आ, अच्छा ना लगे। पत्र में आ, अपनी बात संक्षिप्त, संक्षिप्त का मतलब होता है छोटे रूप में लिखना, छोटे रूप में लिखना चाहिए। यानी हम पत्र इतना बड़ा ना हो कि वो पढ़ते पढ़ते परेशान हो जाए कोई, तो हमें क्या है, पत्र को छोटा लिखना है। अब आता है यहाँ पे हम लिखेंगे चित्रकला प्रतियोगिता में प्रथम आने पर मित्र को बधाई पत्र लिखना है। तो यहाँ लिखा है सेवेंटी सेवन प्रेमनगर, तो ये यहाँ पे आप अपने जगह का, किसी भी जगह का नाम लिख सकते हो। यहाँ पे जरूरी नहीं है कि आप प्रेम नगर ही लिखिए, ठीक है। तो मित्र को बधाई पत्र लिख रहे हैं तो मित्र आपका कहाँ पे रहता है, घर का एड, कोई भी नंबर हो सकता है। जैसे माना हमने सेवेंटी सेवन ही ले लिया, प्रेम नगर की जगह अगर त्रिलोकपुरी में है तो त्रिलोकपुरी लिखिए, कल्याणपुरी है तो कल्याणपुरी लिखिए, ठीक है। कुछ भी है जो लिख दीजिए आपका जो भी है। यहाँ पे प्रताप नगर है, प्रताप नगर लिख दो, आचार्य निकेतन है, आचार्य निकेतन लिख दीजिए। तो New Delhi, New Delhi same to same यहाँ पे यही आ जाएगा, इसको लिखेंगे। और दिस डेट जो है, डेट जो आप अपनी जब लिख रहे हैं जब ही कल डालिए। जैसे हम आज लिख रहे हैं तो क्या है आज ट्वेंटी फोर जनवरी, तो हम ये लिख देंगे।
यानी ये लिखना है, छोड़ नहीं देना है, नहीं तो कहीं सोचो कि छोड़ दिया हमने, मैम ने तो लिखा नहीं था तो मैंने हम छोड़ देते हैं। यानी आप अपनी कॉपी में ये इतना लिखेंगे और लेफ़्ट हैंड साइड लिखेंगे, इसकी जगह पे ये लिख देना, ठीक है? प्रिय राकेश, अब यहाँ पे राकेश की जगह आपका अपना कोई भी मित्र हो सकता है, उसका नाम लिखेंगे। नमस्ते मित्र, मैंने आज बाल चित्रकला प्रतियोगिता का परिणाम देखा, तुमने इसमें प्रथम स्थान पाया है, तुम्हें बहुत बहुत बधाई। मेरी इच्छा है कि तुम इसी तरह चित्रकला जगत में अपना और अपने परिवार का नाम रोशन करो। घर में बड़ों को प्रणाम तथा छोटों को प्यार। तुम्हारा मित्र। अब तुम्हारा मित्र आ, मित्र जैसे देखो यहाँ पे तो ये बॉय के लिए हो गया, तो गर्ल्स क्या लिखेंगी, लड़कियों के लिए है। तुम्हारी मित्र, तुम्हारी मित्र, तो अब ना नाम लिख देंगे यहाँ पे। यहाँ पे प्रिय राकेश है तो गर्ल्स लड़कियों का नाम लिख देंगी, ठीक है। तो तुम्हारा मित्र बॉय के लिए हो गया और तुम्हारी मित्र लड़कियों के लिए हो गया। आना यहीं पे है, यही लिखना है यहीं पे है। अक्षय की जगह जो कुछ भी आप अपना अपने मित्र का नाम लिखना है वो लिख देंगे, ठीक है। ध्यान रखेंगे, वीडियो को ध्यान से सुनेंगे, उसी के हिसाब से आपने अपने काम को करना है, ठीक है। धन्यवाद।